सिर्फ 12 मिनट में बनेगा ऐसा लाजवाब लजीज मीठा कि सब कटोरिया चाट चाट कर खाएंगे। कभी भी अचानक मीठा खाने का मन हो जाए तो बिना मिल्क पाउडर, बिना मावा, बिना चाशनी आप ये बना लेना, सब वाह वाह करेंगे। मैंने इसमें फ्लेवर के लिए दो चीज़ें डाली हैं और स्वाद के लिए तीन चीज़ों को खास तरीके से डाला है, जिससे कि ये बेहद ही खास बना है। आप भी देखेंगे तो बोलेंगे कि अरे पहले ऐसे क्यों नहीं बनाया। तो चलिए बिना देर के जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, eatyammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले किचन में जाते ही हमें लेना है मिक्सी का छोटा वाला जार और उसमें हम क्या करेंगे कि ये पिस्ता डालेंगे। मैंने एक टेबलस्पून पिस्ता इसमें डाले हैं और इसी के साथ साथ 6-7 मैंने यहाँ पर काजू लिए हैं। हम क्या करने वाले हैं कि यहाँ पर सबसे पहले इनको पीस कर लेने वाले हैं। मैंने यहाँ पर उतने ही ड्राई फ्रूट लिए हैं जितना कि लगभग हम किसी भी मीठे में डालते हैं, ना तो ज़्यादा है और ना ही कम है। फिर ये 8-10 बादाम भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। हम क्या करने वाले हैं कि इनको पहले पीसने वाले हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से जब इसका पाउडर बन जाएगा और उसको जब हम हमारी इस मीठी रेसिपी में इस तरह से डालेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा आएगा। कभी भी हम बादाम, काजू, पिस्ता जो है कट करके किसी मीठे में डालते हैं तो उसमें उनका उतना टेस्ट नहीं आ पाता है जितना कि इस तरह से पीस कर डालने से आएगा। मैं यहाँ पर आज इसमें सारे ड्राई फ्रूट को इसी तरह से पीस कर डालने वाली हूँ और बस एक बार आप बना कर देखिएगा, आपको स्वाद ना भाए तो फिर कहना। अभी इस पाउडर को हम साइड में रखेंगे और फटाफट से गैस पर एक मोटे तले की कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें एक टेबलस्पून देसी घी डालकर अच्छे से इसको धीमी आंच पर गर्म होने देंगे। अब झटपट वाला ये मीठा बनेगा इस तरह की बारीक वाली नायलॉन सेवई से, जिसको कि मैंने तोड़कर इस तरह से वज़न में 60 ग्राम लिया है और कप की मेज़रमेंट आपको बताऊं तो 3/4 कप से थोड़ा सा कम है ये sewai. आप एकदम बराबर मेज़रमेंट से लेंगे तो बहुत ज़्यादा ठंडा होने के बाद ये जम नहीं जाएगा और बहुत ज़्यादा लिक्विड साइड पर भी नहीं रहेगा, एकदम परफेक्ट वैसा बनेगा जैसे कि मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो हमें क्या करना है कि पहले इसको घी में थोड़ा सा भून लेना है। वैसे तो ये sewai रोस्टेड होती है, लेकिन हल्का सा हमें इसको और भून लेना होता है घी में, इससे टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। अब मैं ख़ास तौर पर आपको ये सजेशन देती हूँ कि इस वाले मीठे के लिए आप इस तरह की जो नायलॉन sewai होती है जिसका इस्तेमाल शीर खुरमा बनाने में किया जाता है उसी का इस्तेमाल करिएगा। जो उपमा बनाने में sewai होती है मोटी वाली, उसका इस्तेमाल इसमें करने से बचिएगा। बाकी मैंने sewai को अलग-अलग तरीक़ों से बनाने के बहुत सारी रेसिपीज़ बताई हैं, आप उनको भी एक बार चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर जब हमारी ये sewai इस तरह से भुन जाएगी, बस आधा एक मिनट इसमें लगेगा, फिर तुरंत ही हमें ये जो पाउडर है वो इसमें डाल देना है। ये ड्राई फ्रूट के पाउडर को भी हम sewai के साथ अच्छे से मिलाकर आधे मिनट के लिए इसको भी भूनेंगे। गैस की आंच एकदम स्लो होनी चाहिए और लगातार इसको चलाते रहना है। और इस तरह से sewai के साथ हमारे ये ड्राई फ्रूट का पाउडर भुन भी जाएगा और दूध डालने से इसमें इसके लम्स भी नहीं बनेंगे। तो बस अब तुरंत से हम इसमें दूध डालेंगे।
अब यहाँ आप जानेंगे कि इस मीठे में खास क्या है। तो दूध तो हम डाल रहे हैं, साथ ही दूध की मोटी सी मलाई भी हम इसमें डाल रहे हैं। मैंने ये पहले से गर्म किया हुआ फुल फैट मिल्क लिया है, जिसमें कि बहुत अच्छे से मोटी परत की मलाई जमी हुई है। मलाई के साथ मैंने ये इसमें एक litre दूध डाल दिया है। अब इसमें ऐसा होगा कि जब हम सेवई को दूध के साथ ही पकाएंगे तो ये सारा दूध अच्छे से अब्जॉर्ब करेगी और मलाई डालने से एकदम ही मलाईदार हो जाएगी और इसमें बहुत अच्छे से थिकनेस आएगी। हमें अलग से कोई मावा या मिल्क पाउडर या कोई एडिशनल चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस हमें अब यहाँ पर अच्छे से गैस की आंच को तेज़ कर देना है और इसको बस गर्म होने का इंतज़ार करना है। ये इतनी जल्दी बनने वाली रेसिपी है कि बस जैसे ही आप देखेंगे कि दूध उबल जाएगा तो सेवई बहुत अच्छे से पकने लग जाएगी। इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। कभी भी हलवा बनाते हैं तो उसमें पहले चीज़ों की अच्छे से भुनाई करनी पड़ती है, खीर बनाते हैं तो उसमें भिगोना होता है, अच्छे से पकाना होता है, लेकिन सेवई को बस भूनो, दूध डालो और बस मेरे तरीके से बना लो। अभी इसमें फ्लेवर के लिए मैं डाल रही हूँ ये पहली चीज़ केसर, जिसमें मैंने चुटकी भर केसर को थोड़े से दूध में भिगो कर रखा है और इसे डाल दिया है। इससे बहुत अच्छा सा एक बहुत लाइट सा कलर आ जाएगा इसमें और बाकी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें। बाकी आज मैं इसमें इलायची नहीं डालूंगी, दूसरी चीज़ डालूंगी फ्लेवर के लिए, जिससे इसका जो फ्लेवर है खाते टाइम एकदम अलग भी लगेगा और बहुत इसके साथ जमेगा भी। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये छः टेबल स्पून चीनी। चीनी इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डलती है क्योंकि जो सेवई होती है बहुत ज़्यादा फीकी होती है तो उसमें मिठास ज़्यादा चाहिए होती है। तो ये चीनी मैंने इसमें डाल दी है, अच्छे से इसको मिक्स करूँगी मैं। और अभी ये Condensed Milk को भी अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और आप देखो ये इस तरह से बहुत जल्दी से गाढ़ी होने लगी है, एकदम रबड़ी जैसा इसका टेक्सचर होने लगा है, जबकि मैंने इसको सिर्फ 10 मिनट के लिए पकाया है और ये अब बन करके बिल्कुल ही तैयार है। तो अब मैं क्या करने वाली हूँ, इसमें फ्लेवर के लिए ये इस तरह का जो जायफल होता है वो डाल रही हूँ। इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर होता है और काफ़ी अच्छी इसकी खुशबू होती है। तो आज इलायची की जगह पर केसर के साथ इसमें मैं ये जायफल डाल रही हूँ। बस ज़रा सा चुटकी भर जितना इसे हमें घिस कर डालना है और अच्छे से इसे मिला लेना है। अब क्योंकि मैंने इसमें ड्राई फ्रूट को पीस कर पाउडर बनाकर पहले ही डाल दिया है तो ऊपर से मैं इसमें और कोई भी ड्राई फ्रूट नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि मुझे आज इसमें ड्राई फ्रूट का पूरा स्वाद चाहिए। खाते टाइम बस ये सेवई ही काफ़ी हो जाएगी। बस यहाँ पर अभी अच्छे से पक गई है, बिल्कुल जल्दी से बन जाती है ये। और बस अभी आप इसको ठंडा करके भी खा सकते हैं और गर्मा गर्म भी खा सकते हैं। तो जल्दी से मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। ये Doodh malai sewai खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप एक बार इसको ज़रूर से पहले बनाकर खाइएगा और घर में सेवई इस तरह से ज़रूर रखिएगा ताकि कभी भी अचानक आपका मीठा खाने का मन हो तो आप ना इधर देखिए ना उधर देखिए, बस फटाफट से इसे बना लीजिए और सबको खिलाइए। सबको सच में ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो पहले आप इसको ट्राई करो और उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर से इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें, जिससे कि वो भी मेरी वीडियो देख सके। और अगर आपने ही मेरी वीडियो पहली बार देखी है तो प्लीज़ हमारे चैनल eatyammiecious को बिना सब्सक्राइब किए ना जाए और बेल आइकन पर क्लिक करके सभी नोटिफिकेशन ऑन रखें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी रेसिपीज़ देखने को मिलती रहेगी। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्दी मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty doodh malai sewai and thanks for watching Eat Yammiecious.